को लिए चलते हैं दिल्ली जाप और इस वक्त के सीत्यागी जो चेट्यू के मुख्य प्रवक्ता है उनकी तरफ से प्रेस कॉंफरेंस को निलम बित किया गया है वह अफसोस जनक है सरमनाक है और ऐसा भारतिय लोगतंत्र में इस तरह का कभी नहीं हुआ इसकी भी निंदा की गई चार राश्ट्य कारिकार्णिय परिश्द ने आगामी लोकसभा चुना दो हजार चोबिस में इंडिया गठवंदन के घटक दोलो के साथ राज्यों में सीटों के तालमेल, उम्मीदवारों के चैन, एमम अन सभी संक्षनात्मत और नितिगत मामलों में निरने के लिए सरसम्मती से पार्टी के निता श्री नितीश कुमार जी को अधिकरत कर दिया है यह जानकारिया आपके लिए जी वन बाइवन यागी जी ललन सिंग आपके पूर्वद है उन्होंने कल यह कहा था कि बीजेपी का एजंडा है बुझे अज़ेंग बनाने का आपको लगता है कि आज बीजेपी का एजंडा जो है वो कुछ चुछ बहुँगा अज ने हम जंतादल यूनाइटीड है नामी यूनाइटीड नहीं है आज हम वैसे भी यूनाइटीड और इसका बीजेपी से कुछ लेना देना नहीं है जो काम निए उन्होंने कहा था कि इस ग्रिफ्ट भाजपा दफ्तर से लिखी जा रहे है तो हम कह सकते हैं यह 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 आरोग तो बीजेपी हम पे लगाया आप क्यों लगा रहे हैं और हम कह सकते हैं कि बीजेपी इंस्पार्ड एक प्रोपगंडा चल रहा था कही दिन से इसमें कोन बरी बात है नहीं उनको निराशा हुई इससे कैसे क्यास लगा सकते हैं आपकी इच्छा हो सकती है यह मीतिश कुमार जी पार्टी के सरुमान नेता हैं उनकी कद काथी सहयोगी पार्टियों से बातचीत करने में उनके साथ सीटों की तालमेल करने में नीती गत निर्ना लेने में उसमें ज्याद सुईदा हमकूँ देखिए एक दोर ऐसा था मैं कई बार पहले भी कह चुक हूँ बहुत मिनरंता से आपसे कहता हूँ मैं उस संसद में था जिसमें आरक्षन का वीपी सिंजी ने परस्ताव किया था अडवाने जी का भाषन भी उपलब्द है और सिरी राजीव गांधी जी का स्वरगी उनका भी भाषन उपलब्द है किस तरह से उन्होंने जाती आधारित मंडल को रिजेक्ट किया था एक कम yeah तो यह को आना है यह कोंऊ इसे 15 साल केले संभव नहीं था यह इंद्रा जी की पार्टी संभव नहीं था लेकिन आज यह कोंग्रेस पार्टी भी और बी दोनों की एत्यास ही के मजबूरी है कि जो सोस्लिस्टों ने अजंडा तेह किया था जो विपिसिंग ने तेह किया था, करपूरी ठाकुर ने तेह किया था, सारी पार्टिया उस पर चलने के लिए मजबूर है, तीन कैबिनिन मिनिस्टर हैं, मोदी जी के, जो उनकी मर्जी से हैं, मर्जी के खिलाब, जाकर के कहते हैं, मिस्टर अथावले, मिस्टर पटेल, अनुकरिया, और पारस, पसुपतिनास पारस, तीनों मंत्री कहरें कि जातिकत जन्गनना कराईजी, एक पार्टी नहीं ये सहयो कि इंडिया कटवंदन का जो अजेंडा है इंडिया कटवंदन के जो मुद्धे होंगे उसमें सबसे पुरुक मुद्धा जातीगत जनगन्ना हम कराएंगे अगर हम सक्ता में आते हैं तो त्यागी जी जी त्यागी जी त्यागी जी त्यागी जी त्यागी साब इस तीफा देने के बाद ललन सीग ने कोई अप्टा पूर्गा वगतर दिया है उन्होंने उन्होंने कहा है कि जो प्रिचार और प्रिसार फिछले एक सफ़ता से किया जा रहा था मैं मुझको भी उसमें घशिटा गया उन्होंने खुद ये कहा है और जनता दल युनाइटीड का एक एक वरकर इंडिया कट्वंदन को मजूद करने के लिए और भारती जनता पार्टी से लड़ने के लिए क्यार है कौन से नाम बताए ये दो लोगा तुनिल कुमार पिंटु जी नराज है वो बैटब में नहीं आया इस पर आपका क्या चाला है मेरे जान की इतनी बरी चीज़ की मुझे जान करें नहीं है